दोस्तों बात करें तो अभी तक सैमसंग के साथ हमेशा ये प्रॉब्लम थी कि इंडिया में वो Exynos लाते थे, लेकिन यूएस में वो हमेशा snapdragon लाते थे और इंडिया में ये चीज़ लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी। हालांकि इसके मल्टीपल रीजंस थे, लेकिन फाइनली S22 series में कहानी बदल दी। मतलब Galaxy S22 पहले ऐसे फोन बन गए जिनके अंदर आउट ऑफ द बॉक्स आपको देखने को मिल रहा है क्वालकॉम का latest Snapdragon 8 Gen 1 processor, वो भी इंडिया में और इंडिया के लॉन्च होने वाले पहले फोन। मतलब पहले जंग लड़ती थी कि कंपनियां कि पहले snapdragon 8 gen 1 वाला फोन कौन लॉन्च करेगा, कभी वन प्लस करती थी, कभी आईको आ जाती थी, रियलमी आ जाती थी, यार इस तरीके से कहानी चल रही थी। लेकिन ये कहानी बिल्कुल बदल दी उन्होंने, हालत बदल दी, जज्बात बदल दिए, क्योंकि क्वालकॉम snapdragon के साथ कहानी आ गई। सबके बारे में बात करने वाली वीडियो पसंद आए लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो उधर। तो सबसे पहले बात करते हैं आखिर क्वालकॉम snapdragon इंडिया में पहले क्यों नहीं आता था, क्यों Exynos को इतना प्रमोट किया जाता था। देखो सबसे पहले चीज है कि क्वालकॉम snapdragon का प्रोसेसर बहुत ही लिमिटेड क्वांटिटीज में होते थे और सैमसंग के काफी सारे जो प्रोसेसर थे और सैमसंग अपने आप को प्रमोट करना चाहती थी, इसलिए Exynos को थोड़ा ज्यादा पुश करती थी। यूएसए में केस ये था कि काफी सारे रॉयल्टीज होते हैं, पेटेंट्स होते हैं, वो सब क्वालकॉम के नाम पे है। अगर वो Exynos लेके जाएंगे तो बेवजह उनकी कीमतें काफी ज्यादा हो जाएंगी, क्योंकि यूएस में अगर Exynos Samsung ला के बेचेगी तो उसको काफी सारा पैसा रॉयल्टीज वगैरह के फॉर्म में देना पड़ जाएगा क्वालकॉम को। लेकिन वो क्वालकॉम snapdragon देंगे तो इतना खर्चा कम हो जाएगा और इसलिए यूएस वगैरह में ये लोग snapdragon के प्रोसेसर के ऊपर बेचते हैं। लेकिन वहीं पे कहानी में ट्विस्ट ये आता है कि जो सैमसंग है वो खुद का फैब्रिकेशन प्लांट यूज कर रहा है, देखा जाए तो क्वालकॉम snapdragon को भी बना रहा है, Exynos भी बनाता है वहां पे, यहां तक कि गूगल की टेंसर भी बना रहा है। अब जब उसकी फैक्ट्रीज पे इतना ज्यादा लोड है तो कई बार प्रॉब्लम आ रही है आउटपुट की। यहाँ पे क्वालकॉम के snapdragon चिप्स वगैरह प्रोड्यूस करनी है और Exynos की क्वांटिटी यहाँ पे कम हो रही है। खैर Exynos के बारे में अब अगर हम बात करें तो Exynos 2200 की हाइप थी यहाँ पे, क्योंकि पहली बार ये लोग AMD की जो RDNA 2 टेक्नोलॉजी होती है उसका यहाँ पे यूज कर रहे थे अपने एक्लिप्स GPU के अंदर, जिससे आपको जो बेटर PC लेवल के ग्राफिक्स है वो इंप्लीमेंट हो जाए। लेकिन यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो जब इसका लॉन्च होने वाला था तब इसका लॉन्च यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता, सुनने में आता कोई इवेंट वगैरह देखने को मिलेगा, वो कुछ चीजें देखने को नहीं मिलती। Exynos 2200 जब मार्केट में आता है, जब सैमसंग से रिलीज कर दी थी ऑफिशियली, तो वहां भी देखा जाए तो आपको काफी वेग इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि क्लॉक स्पीड्स के बारे में बात नहीं की जा रही, बेंचमार्क्स के बारे में बात नहीं की जा रही, वो अपने आप को Exynos 2100 से कंपेयर कर रहे हैं। और अभी जब रिसेंटली कुछ बेंचमार्क्स वगैरह निकल के आए थे तो पता चला था जो Exynos 2200 है वो यहाँ पे Exynos 2100 से ज्यादा पावरफुल है। मतलब 2100 पुराना है, 2200 नया है, तो 2200 यहाँ पे अच्छा परफॉर्म करेगा। लेकिन जो 8 gen 1 है वहां पे डिफरेंस काफी बड़ा आ गया है। ये एक रॉ परफॉर्मेंस के साथ उनकी चीज थी। इसके साथ ही एक और बात ये कि AMD का GPU यहाँ पे ये लोग यूज कर रहे हैं, लेकिन बात ये कि कितने लोग उस टेक्नोलॉजी को अपने गेम के अंदर इंप्लाई करते हैं, ये चीज डेवलपर के ऊपर डिपेंड करती है। आपने एक अच्छा GPU अच्छी चीज तो यहाँ पे बना दी, लेकिन डेवलपर्स भी तो हैं कि अगर वो गेम्स वगैरह अगर अच्छे से नहीं बनाएंगे तब तक क्या। और इसलिए लग रहा है शायद ये अभी टेस्टिंग फेज के अंदर चल रहा है और इसीलिए बहुत ही लिमिटेड कंट्रीज में, जैसे कोरिया वगैरह में, जहां पे अभी धीरे धीरे इसको लाएंगे, लोग बेचेंगे और डेवलपर से जब अडॉप्ट करेंगे तो हो सकता है एक बार ये चीज पॉपुलर हो जाए, बाद में आगे चल के Exynos पे ज्यादा करें, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि शायद snapdragon वाली चीज once in a life time वाली चीज भी हो सकती है कि India में आपको देखने को मिल गया। इसके साथ ही बात ये कि यहाँ पे सैमसंग को मालूम है काफी सारे लोगों को Exynos यहाँ पे पसंद नहीं है। अब Exynos यहाँ लोगों को क्यों पसंद नहीं आती? देखो snapdragon और Exynos का अगर मैं साइड बाय साइड कंपैरिजन करूँ, देखो दोनों ही अच्छी चिप पे अच्छी परफॉर्मेंस निकलती है। दो चीजों में Exynos यहाँ पीछे छूट जाता है, एक तो होती है हीटिंग और दूसरा है बैटरी ड्रेन यहाँ पे। और ये दो चीजों में जो snapdragon है वो आगे निकल जाता है। और ये चीज लोगों के मन में रहती है कि यार snapdragon में आपको बेटर बैटरी बेटर परफॉर्मेंस मिल रही है, इसमें थोड़ी थ्रॉटलिंग वगैरह हो रही है, ये एक चीज रहती है। इसके साथ ही बात यहाँ पे ये भी है कि यहाँ पे Exynos के अंदर कस्टम रोम का सपोर्ट नहीं आता, तो जितने भी कम्युनिटी रहती है, रूटिंग एंथुसियास्ट रहते हैं, वो चीज पसंद नहीं करते। जी कैम का सपोर्ट यहाँ पे नहीं आता, क्वालकॉम snapdragon के साथ कुछ फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पे मिल जाती है। अब इसी कारण से काफी सारे जो लोग हैं वो यहाँ पे Exynos वगैरह को इतना पसंद नहीं करते हैं यहाँ पे। और इसीलिए लगता है जो सैमसंग है ना उसने यहाँ पे काफी सारे फैंस को सुना है, यानी कि India में जहां पे जो प्रोसेसर है वो बिग सेलिंग पॉइंट होता है किसी भी फोन को बेचने के लिए, वहां पे सैमसंग ने क्या किया कि snapdragon को यहाँ पे डाल के देंगे। अगर सैमसंग वाले अगर snapdragon को यहाँ पे डाल कर देंगे तो उन्हें मालूम है लोगों को ये चीज पसंद आएगी, सैमसंग के फैंस को पसंद आएगी, और at the end of the day वो यहाँ पे ज्यादा यूनिट सोल्ड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मार्केट में काफी ज्यादा कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है। और इसी कारण से वन ऑफ the reason हो जाता है कि India में लोग snapdragon के ऊपर जाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि India में भी अगर snapdragon लाएंगे तो ये चीज उनके लिए एक प्लस पॉइंट साबित रहेगी। तो ये भी एक अच्छी चीज है। उम्मीद है कि सैमसंग वाले जो रहते हैं ना ऐसी फैंस वगैरह को सुनते रहें और ऐसी चीज अगर लोग इंप्लीमेंट करते रहेंगे, snapdragon वाली चीजें डालते रहेंगे, तो यहाँ पे आपको एक बेटर चीजें देखने को मिलेंगी। इसके साथ ही अगली जो प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे Exynos के अंदर हो रहा है काफी ज्यादा डिले और उसका जो आउटपुट है फैक्ट्री से वो काफी ज्यादा कम आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो सैमसंग वालों खुद snapdragon 8 gen 1 वगैरह ये सब भी बनाने हैं। और इन सबसे प्रॉब्लम ये है यहाँ पे कि यहाँ पे जब लिमिटेड क्वांटिटीज आती है तो वो लोग यहाँ पे सिर्फ लिमिटेड मार्केट्स को यहाँ पे रीच कर सकते हैं, और इसी से देखा जाए तो सिर्फ लिमिटेड कंट्रीज में Exynos आ रहा है, जबकि snapdragon जिसकी चिप्स बहुत सारी अवेलेबल है यहाँ पे, वो आपको ज्यादा से ज्यादा कंट्रीज में यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके साथ ही बात किया तो हो सकता है सैमसंग वाले फ्यूचर के अंदर अपनी चीजों को बेटर करें, और जितना उन्हें क्रिटिसिज्म मिल रहा है उन्हें अब Exynos को और सुधारने की जरूरत है, स्पेशली फ्लैगशिप वाले को। लेकिन बात यह आती है कि ये अभी तो हमें snapdragon देखने को मिल गया, लेकिन क्या फ्यूचर में बाकी जितने भी सैमसंग के फोन्स आते हैं वो Exynos पे नहीं आएंगे, क्या वो भी snapdragon पे आएंगे? वेल ऐसा नहीं कहा जा सकता। सैमसंग Exynos को ओन करती है इसलिए वो शायद Exynos को ज्यादा प्रमोट करे, लेकिन ये हो सकता है कुछ अच्छे प्रोसेसर अगर वो प्रमोट करे तो वो चीज बेटर है। जैसे कि कहा जा रहा है गैलेक्सी A53 में Exynos 1200 नाम से एक नया प्रोसेसर आने वाला है, वो देखते हैं वो प्रोसेसर कैसा रहता है। रूमर तो चल रहा है कि AMD का Eclipse GPU का कुछ चीजें वहां पे आने वाली है। अगर इस टाइप की चीजें यहाँ पे आती हैं तो वो एक अच्छी चीज होगी। लेकिन अगर आप लोगों को लग रहा है सैमसंग वाले कंप्लीटली snapdragon के ऊपर शिफ्ट हो गए, ऐसा नहीं है। मेरे को लगता है कि अभी ये शिफ्ट हुए हैं, लेकिन Exynos को थोड़ा प्रमोट करेंगे, हो सकता है इस चीज से वो सीख ले और Exynos को और बेटर बनाने की कोशिश करें, क्योंकि एक जमाने में Exynos के प्रोसेसर snapdragon से ज्यादा पावरफुल थे, लेकिन फिर snapdragon आगे निकल गया बहुत बड़े मार्जिन से। अब उन्हें snapdragon को यहाँ पीछे छोड़ने की जरूरत है। अगर वो थोड़ा टाइम लेके बेटर प्रोसेसर बनाए Exynos वाले तो डेफिनेटली चीज़ छोड़ सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ वो लोग यहाँ पे अपने फैंस वगैरह को भी सुनेंगे और देखेंगे कि अगर वो एक अच्छा प्रोसेसर बना ले और जहाँ पे उन्हें लगता है कि Exynos चल सकता है तो वहाँ Exynos डालेंगे, लेकिन जहाँ उन्हें लगता है कि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की ज़्यादा डिमांड है तो वहाँ पे snapdragon डालेंगे। देखते हैं, लेकिन देख के काफ़ी अच्छी चीज़ लगी कि जहां पहले इंडिया के अंदर आपको Exynos देखने को मिलता था, अब उसकी जगह आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर, वो भी लेटेस्ट वाला 8 gen 1 यहाँ देखने को मिलेगा। बाकी आप लोग का इस बारे में क्या ओपिनियन है ये बात आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं। और आप लोगों को क्या पसंद आता है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन या Exynos, ये बात भी आप नीचे कमेंट बताना ना भूलो। वीडियो पसंद आए लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.